तो कैसे हो भाई लोग, सब कुछ बढ़िया चल रहा है ना। मेरे हाथ में है Oppo Reno 8 और इस फोन को मैं लगभग 50 डेज से ज्यादा यूज कर रहा हूँ। आप सभी लोगों को तो पता है इस फोन के ऊपर मैंने वाटर टेस्ट किया था, तो हाल फिलहाल में फोन का हालत कैसा है और इस 50 डे में मुझे क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा है। अगर आप गेमर हो आपके लिए कैसा रहने वाला है, अगर आपको चाहिए एक अच्छा कैमरा फोन, आप इस फोन को बाय करना चाहते हो तो इस फोन में कैमरा कैसे मिलता है, उसी के साथ इसका बैटरी बैकअप कैसा है, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूं, क्योंकि इस Oppo Reno 8 का एक कंप्लीट Full Review मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा।
I just want to.
चलिए शुरुआत करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। ओप्पो का जो रेनो सीरीज है भाई, दो चीजों के लिए बहुत ज्यादा फेमस रहता है। पहला जो है डिजाइन और दूसरा जो है कैमरा। इसका जो डिजाइन है वो आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। पॉलीकार्बोनेट फ्रेम के साथ आ रहा है जो रहने वाला है फ्लैट एजेस, उसी के साथ पॉलीकार्बोनेट बैक भी रहने वाला है। पीछे की तरफ जो कलर देखने को मिलेगा, जब सनलाइट पड़ेगा भाई अलग अलग यहाँ पर कलर आपको दिखाई देगा। पीछे की तरफ जो प्लास्टिक यूज का है वो थोड़ा बहुत हार्ड रहने वाला है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर प्लास्टिक जो है थोड़ी सी दब जा रहा है। यहाँ पर फिंगरप्रिंट का निशान आता है, लेकिन यहाँ पर क्रैशेस वगैरह जो है नहीं आता है। मैट फिनिशिंग के साथ आ रहा है, ट्रिपल कैमरा सेटअप रहने वाला है, LED plus और ओप्पो का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए, लेफ्ट साइड कॉर्नर पर है पंच होल डिस्प्ले, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पर जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है वो बहुत ही फास्ट रहने वाला है। फेस अनलॉक भी आपको फास्ट देखने को मिल जाएगा। फोन का जो वेट है वो ज्यादा नहीं रहने वाला है, जो फोन है हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। अगर आप एक ऐसे यूजर हो जो लॉन्ग टाइम फोन को यूज करते हो तो ये जो फोन है आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है। अगर मैं बात करूं इसका डिस्प्ले के बारे में, डिस्प्ले के साइज की तरफ देखा जाए जो फोन आ रहा है 6.4 inch full HD plus AMOLED display के साथ आ रहा है। अगर मैं बात करूं रिफ्रेश रेट के बारे में, ये चीज मुझे बहुत ही बेकार की लगा है। 90 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा, जो स्मूथ है, स्टेबल है, लेकिन भाई 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहता तो यूज करने में मजा ही आ जाता। अगर मैं बात करूं ब्राइटनेस के बारे में, यहाँ पर रहने वाला है 800 निट्स पीक ब्राइटनेस। जब आप आउटडोर में यूज करोगे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। जब आप डायरेक्ट सनलाइट में यूज करोगे तब भी आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अगर मैं बात करूं वीडियो फीचर्स के बारे में, यहाँ पर वाइडवाइन L1 का सर्टिफिकेशन रहने वाला है, क्योंकि आप OTT platform में फुल HD में कंटेंट वगैरह देख पाओगे। यूट्यूब का वीडियो आप 4K में 60 FPS पर बहुत ही आराम से देख सकते हो। यहाँ पर आप देख लीजिए जो कलर कॉन्ट्रास्ट जो सैचुरेशन दिखाई दे रहा है मुझे तो बहुत ही पसंद आया है, क्योंकि यहाँ पर जो डिस्प्ले रहने वाला है, जो सारे भाई लोग ज्यादा मूवी वगैरह देखता है तो उसके लिए बढ़िया रहने वाला है। आप इस फोन में किसी भी एंगल से वीडियो को वॉच कर सकते हो और यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। देखो यार, फोन में डिजाइन और डिस्प्ले जो है कमाल की मिल रहा है, लेकिन प्रोसेसर कैसा रहने वाला है। ऐसे भी जो फोन आ रहा है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 1300 चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 3 गीगाहर्ट्ज में 6 नैनोमीटर का चिपसेट है। और यहाँ पर जो जीपीयू रहने वाला है माली G77 MC9 GPU के साथ आ रहा है।
सीपीयू थ्रॉटलिंग की तरफ देखा जाए, यहाँ पर आप देख सकते हो सीपीयू थ्रॉटलिंग यहाँ पर आपको बहुत ही बेकार किस्म के देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं आंतुतु के बारे में तो यहाँ पर आप देख लीजिए आंतुतु जो स्कोर निकल कर आ रहा है 5,77,000 प्लस। तो ये तो था कुछ स्कोर वगैरह, लेकिन भाई बात किया जाए गेमिंग के लिए फोन कैसा रहने वाला है। अगर आप BGMI game खेलते हो उस फोन में आप 60 FPS में बहुत ही आराम से खेल पाओगे। यहाँ पर लैग जीटर वगैरह नहीं मिलता है। उसी के साथ अगर आप जायरो प्लेयर हो तो यहाँ पर स्मूथनेस बहुत ही अच्छा मिलता है, जायरो में आपको डिले वगैरह नहीं देखने को मिल जाएगा। अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम खेलना चाहते हो तो आप मैक्स ग्राफिक सेटिंग में आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके खेल सकते हो, यहाँ पर आपको लैग वगैरह नहीं मिलेगा। लेकिन जो दिक्कत मिल जाएगा वो है हीटिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग 42 डिग्री से ज्यादा यहाँ पर आपको हीट दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर आप एक घंटे से ज्यादा गेम खेलते हो तो ये वाली हीटिंग आपको थोड़ा सा देखने को मिल जाएगा। नॉर्मल यूजर के लिए मस्त रहने वाला है। ऐप ओपनिंग बहुत ही फास्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो ऐप ओपनिंग में जो एनिमेशन दिखाई दे रहा है वो बहुत ही कूल दिखाई दे रहा है। उसी के साथ यहाँ पर स्क्रॉलिंग में जीटर वगैरह नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि Oppo Reno 8 एक नॉर्मल यूजर के लिए और एक गेमर के लिए बहुत ही अच्छा सा फोन रहने वाला है अंडर 30,000 रुपीज में। अगर मैं बात करूं इस फोन की रैम के बारे में, यहाँ पर रहने वाला है 8GB 128GB वाला वेरिएंट, LPDDR4X RAM के साथ आ रहा है। ऑब्वियसली वर्चुअल रैम का फीचर्स देखने को मिल जाएगा, आप अप टू 5GB RAM को बढ़ा सकते हो। रैम मैनेजमेंट LPDDR4X के हिसाब से बहुत ही अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग 98% ऐप जो है वो यहाँ पर आपको रैम में देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं Oppo Reno 8 series का दूसरा हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में, जो है इसका कैमरा। ये जो फोन आ रहा है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रखा है 50 मेगापिक्सल, उसके साथ 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। आप Oppo Reno 8 से 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर जो स्टेबिलाईजेशन मिलता है बहुत ही अच्छा है, कलर, सैचुरेशन, कॉन्ट्रास्ट वगैरह यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। डिटेलिंग के मामले में भाई यहाँ पर 50 मेगापिक्सल के हिसाब से आपको बढ़िया सा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो ऑटो फोकस मिलता है वो बहुत ही फास्ट रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ फोटो के बारे में, यहाँ पर आप फोटो देखकर अंदाजा लगा सकते हो इसका क्वालिटी कैसा रहने वाला है। फोन में अपडेट होने के बाद यहाँ पर जो क्वालिटी है जो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। यहाँ पर कलर कॉन्ट्रास्ट आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। लो लाइट परफॉर्मेंस यहाँ पर बहुत ही अच्छा मिलता है। OnePlus Nord 2T से यहाँ पर जो लो लाइट परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल जाएगा। ऑटो फोकस भी बढ़िया है, इसकी वजह से यहाँ पर जो क्वालिटी जो है वो आपको मस्त देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर रहने वाला है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। 32 मेगापिक्सल के हिसाब से अगर मैं बात करूँ वीडियो फीचर्स के बारे में तो आप फुल HD में 30 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। तो मुझे लग रहा है यहाँ पर एटलस फुल HD 60 FPS का फीचर्स देना चाहिए था। स्टेबिलाईजेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा, डिटेलिंग आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा, कलर को बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज करता है। लेकिन यहाँ पर और एक दिक्कत देखने को मिल जाएगा, जो डायनामिक रेंज है वीडियो में इतना अच्छा नहीं मिलता है, क्योंकि इस फोन की सेल्फी कैमरा से अगर आप व्लॉग वीडियो वगैरह शूट करना चाहते हो तो आपको ये वाली दिक्कत देखने को मिल जाएगा। फोटो की तरफ देखा जाए, यहाँ पर आप देख सकते हो जो क्वालिटी निकल कर आ रहा है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। लेकिन स्किन टोन की कलर की तरफ देखा जाए, यहाँ पर आप देख सकते हो व्हाइट का जो शार्पनेस है वो थोड़ा आपको ज्यादा देखने को मिल जाएगा, क्योंकि स्किन का जो टोन रहता है हल्का सा येलो कलर का टोन, तो ये वाली यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ब्यूटी मोड जो थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिल जाएगा। प्रोटेक्ट फोटो की तरफ देखा जाए, बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन भी अच्छा देखने को मिलता है। यहाँ पर डिटेलिंग जो है 32 मेगापिक्सल के हिसाब से जबरदस्त रहने वाला है। मैं तो कहने वाला हूँ यहाँ पर जो सेल्फी कैमरा और रियर कैमरा मिल रहा है वो प्राइस पॉइंट के हिसाब से कमाल की रहने वाला है।
सेल्फी कैमरा वीडियो में आपको थोड़ी सी निराश करेगा। अगर मैं बात करूं इस फोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 देखने को मिल जाएगा, कलर OS 12 के साथ आ रहा है। अगर मैं बात करूं कलर OS 12 के बारे में तो यहाँ पर आपको बहुत सारे बग्स, प्री इंस्टॉल ऐप भी देखने को मिल जाएगा। हाँ, अपडेट के जरिए कंपनी जो है फिक्स करने के लिए कोशिश करता है, लेकिन बग जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा इस फोन में। ये चीज मुझे अच्छा नहीं लगा, यहाँ पर आप SD card को नहीं लगा सकते हो, यहाँ पर 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं रहने वाला है। जो फोन आ रहा है 12 बैंड्स 5G के साथ, इंडिया पर जो सारे बैंड्स अनाउंसमेंट हुआ है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ कॉल क्वालिटी के बारे में, यहाँ पर डुअल माइक मिलता है, नॉइस को बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज करता है। लेकिन यहाँ पर गूगल डायलर देखने को मिल जाएगा, जब आप कॉल रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करोगे गूगल वाले आंटी जी थोड़ा सा अनाउंसमेंट कर देगा। उसी के साथ हैप्टिक फीडबैक आपको मस्त देखने को मिल जाएगा, सारा लेवल आपको विद इन लिमिट देखने को मिल जाएगा। लेकिन भाई लोग एक चीज में आपको लिमिट नहीं मिलेगा, जो है इस वीडियो का लाइक बटन। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है अभी तक, अगर आपको अच्छा लग रहा है ये वीडियो तो आप लाइक कर सकते हो, उसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक कर लीजिए, जब मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाएगा। अगर मैं बात करूं इस फोन की स्पीकर के बारे में, भाई यहाँ पर आपको थोड़ी सी निराश करेगा फोन। ये जो फोन आ रहा है सिंगल स्पीकर के साथ, लाउडनेस आपको अच्छा मिलेगा फुल वॉल्यूम में जब आप म्यूजिक वगैरह सुनोगे फोन जो है हल्का सा वाइब्रेट करता है। लेकिन भाई प्राइस पॉइंट की तरफ देखा जाए तो यहाँ पर एटलस डुअल स्टीरियो स्पीकर देना चाहिए था। अगर मैं बात करूं बैटरी के बारे में, यहाँ पर रहने वाला है 4500 mAh का बैटरी, इनबॉक्स आ रहा है 80 वाट का एडेप्टर के साथ, 0% से 100% तक फुल चार्ज होने के लिए 30 मिनट के आसपास में यहाँ पर टाइम लेता है। अगर मैं बात करूं बैटरी बैकअप के बारे में, इस फोन में जो बैटरी बैकअप मिलेगा वो टू गुड रहने वाला है। Screen on time battery backup आपको 6 आवर्स प्लस मिल जाएगा। उसी के साथ भाई अगर मैं बात करूं नॉर्मल यूजर के लिए बैटरी बैकअप कैसे मिलता है, देखो भाई मैं जब थोड़ा हेवी में यूज करता हूँ तो मैं दिन में 2 बार चार्ज करता हूँ। अगर मैं नॉर्मल यूज करता हूँ तो सारे दिन आराम से निकल जाता है भाई एक बार चार्ज करने के बाद। तो आपको शायद अंदाजा लग गया है इस फोन में बैटरी बैकअप कैसे मिल रहा है। उसी के साथ मैं बात करूं ये फोन वाटरप्रूफ रहने वाला है कि नहीं, देखो भाई आईपी रेटिंग वगैरह के साथ नहीं आ रहा है, फिर भी इस फोन के ऊपर मैंने वाटर टेस्ट किया था तो हाल फिलहाल में फोन में मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है। इसका कैमरा, स्पीकर, माइक वगैरह जो है सब कुछ बढ़िया काम कर रहा है, क्योंकि ये फोन जो है छोटा मोटा वाटर प्रूफ रहने वाला है। अगर पानी में गिर जाता है या बारिश में भीग जाता है, हाल फिलहाल में फोन में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अगर आपका फोन कभी पानी में गिर जाता है तो आप जितना जल्दी हो सके फोन को स्विच ऑफ करके थोड़ी देर के लिए ड्राई प्लेस पर रख दीजिए, जैसे चावल के अंदर। अगर वहां पर काम खत्म हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर काम खत्म नहीं होता है तो आप जितना जल्दी हो सके सर्विस सेंटर पर विजिट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आईपी रेटिंग नहीं मिलता है। तो सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दिया, तो अब बताते हैं फोन आपके लिए कैसा होने वाला है, क्या 30,000 रुपीज पे करके इस फोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं। देखो भाई फोन के अंदर आपको थोड़ी बहुत आपको कमियां देखने को मिल जाएगा, जैसे बिल्ड क्वालिटी में मैंने आपको बताया यहाँ पर बैक जो है पैनल वहाँ पर थोड़ी सी दब जाता है, यहाँ पर आपको थोड़ी सी गैप देखने को मिल जाएगा बैटरी और बैक पैनल के बीच में। उसी के साथ अगर आप सेल्फी कैमरा से वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको जो डायनामिक रेंज है इतना अच्छा नहीं मिलता है, स्टेबिलाईजेशन भी बहुत ही बेकार की मिलता है। उसी के साथ ये जो फोन है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ आ रहा है, जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देना चाहिए था, और यहाँ पर रहने वाला है सिंगल स्पीकर। तो ये सारी कमियां को अगर आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, जो फोन है आपके लिए अंडर 30,000 रुपीज में एक परफेक्ट और ऑलराउंडर फोन रहने वाला है। फोन के अंदर गेम अच्छा चलता है, कैमरा भी आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा जो इसका बैक कैमरा रहने वाला है। उसके साथ बैटरी बैकअप भी टू गुड रहने वाला है। तो मुझे लग रहा है इस फोन में जो पॉजिटिव पॉइंट मिलता है उसके आगे जो इस फोन में नेगेटिव पॉइंट मिल रहा है वो कुछ भी नहीं है। तो आप आराम से इस फोन को परचेस कर सकते हो। तो आपको क्या लग रहा है, आपके हिसाब से Oppo Reno 8 कैसा हो रहा है, आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। आपका कमेंट में रीड करता हूँ, मुझे भी पता चलेगा आपके हिसाब से फोन कैसा हो रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो मुझे मोटिवेट करने के लिए, और ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करके रखना। जब मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाएगा और आप वीडियो को पहला देख सकते हो।